Hello everyone, welcome to the world of story. आ गया हूं फिर से मैं आप लोगों के सामने एक और नया रियल सुपरनैचुरल एक्सपीरियंस लेकर। शैतानी हम सब लोगों के नेचर में होती है। हमने कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी के साथ कोई ना कोई शैतानी जरूर की है। लेकिन क्या हो जब आप जो शैतानी किसी और के साथ कर रहे हैं वही शैतानी एक असली शैतान आपके साथ करने लगे। जी हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ हमारे आज के एक्सपीरियंस में, जो कि है कोटा के ही एक जेई एस्पिरेंट का रियल एक्सपीरियंस। वो अभी भी कोटा में ही है, अपनी जेई की तैयारी को परस्यू कर रहे हैं, लेकिन ये उनके साथ हुआ था लास्ट ईयर जब ये अपने हॉस्टल में थे। तो कहानी में हम आगे बढ़े उससे पहले अगर आपके पास भी ऐसा कोई रियल एक्सपीरियंस है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं मेरी Gmail ID which is prince of chemistry twenty two at the rate Gmail dot com पर, या फिर आप मुझसे मेरे पर्सनल इंस्टा हैंडल पर भी कनेक्ट कर सकते हैं which is prince M N I T one nine eight seven. ये कहानी है सोनाक्षी, पिया, स्वीटी और संजना की। ये सभी लोग कोटा आए जेई की तैयारी करने के लिए और चारों एक ही हॉस्टल में रहा करते थे। इनमें जो सबसे ज़्यादा क्लोज थे वो थे पिया और सोनाक्षी, क्योंकि ये दोनों जब आए थे तो इनके साथ साथ इनके पेरेंट्स भी थे और ये आपस में मिले थे। जो पिया के पेरेंट्स थे उन्होंने सोनाक्षी की एडमिशन की प्रोसेस के दौरान बहुत हेल्प की थी। तो इन दोनों के फैमिलीज के बीच में थोड़ा एक दो दिन साथ में रहे थे तो अच्छा बॉन्डिंग बन गया था। और दूसरा क्या होता है, जब कोटा बच्चे आते हैं तो अपना घर छोड़ के पहली बार आते हैं, ठीक है, तो किसी ना किसी का साथ चाहिए होता है। तो जाने से पहले पिया की मम्मी ने सोनाक्षी से कहा कि बेटा इसे ना अकेले सोने की आदत नहीं है, तो कुछ दिन तुम इसके रूम में इसके साथ सोना। तो इनका जो हॉस्टल था उसमें पिया और सोनाक्षी का रूम आमने सामने था, बगल में एक और रूम था और आगे जाकर कॉरिडोर में ही स्वीटी और संजना जिनकी और दो दोस्त थी उनका रूम था। पिया और सोनाक्षी इन दोनों का बैच भी सेम था, तो ये दोनों ही साथ में क्लासेस जाया करते थे। और जैसा कि उसकी मदर ने कहा था कि भाई तुम पिया के साथ सोना, तो जब से ये लोग हॉस्टल में शिफ्ट हुए थे सोनाक्षी कभी भी अपने रूम में नहीं सोई। इनको करीबन 20-25 दिन हो चुके थे, ये पिया के साथ ही उसके रूम में सोया करती थी। और आप जानते हैं जब ये रूम पार्टनर्स बन जाते हैं तो बॉन्डिंग और ज़्यादा अच्छी हो जाती है। अब घर वाले तो इनको छोड़ के जा चुके थे, <clears throat> क्लासेस वगैरह इनकी शुरू हो गई थी, लेकिन शुरुआत में क्या होता है ना, बिल्कुल चिल माहौल होता है। अच्छा, पहली बार अब आप घर से बाहर निकले हो, हॉस्टल में हो, है ना, फुल फ्रीडम होती है, घर वालों पे प्रेशर नहीं होता है। तो ये जो सोनाक्षी थी ये थोड़ी चुलबुली थी, शैतान थी ये, इसको ना दूसरों को परेशान करने में, शैतानी करने में बड़ा मज़ा आता था। तो ऐसे ही रात को पिया और सोनाक्षी दोनों बैठे हुए थे, आपस में बातें कर रहे थे। तो बातें करते थे सोनाक्षी बोलती यार एक काम करते हैं, स्वीटी और संजना को डराते हैं। तो बोलती कैसे? बोलते मेरे साथ चल, हम चलेंगे और उनका गेट नॉक करके भाग जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, रात के करीबन एक या डेढ़ बज रहे थे, वो चुपचाप से धीरे धीरे दबे पाँव गए, उन्होंने दोनों का गेट नॉक किया एक साथ और भाग के वापस अपने रूम में आके बैठ गए।
अगले दिन सुबह उठे तो सुबह उठ के दोनों उसके उनके पास पहुंचे और उनसे बोलते हैं कि यार रात को ना किसी ने हमारा गेट नॉक किया। तो उन्होंने बोला हाँ यार रात को करीबन एक डेढ़ बजे के आसपास हमारा भी किसी ने गेट नॉक किया था। तो ये इंश्योर कर लिया उन्होंने कि वो दोनों ये ना सोचें कि इन दोनों ने ये काम किया है। अब पहली रात जब प्लान सक्सेसफुल हुआ तो सोनाक्षी दिमाग में थोड़ा अलग लेवल आया। उसने क्या किया, यूट्यूब से एक पायल के बजने की आवाज़ है ना, जो कि आप समझते हैं हॉरर मूवीज में भी आती है, वो डाउनलोड कर ली। और अब नेक्स्ट लेवल था, वो रात को वापस से पहुंची दोनों के दोनों फ्रेंड्स दो बजे के आसपास। उन्होंने अपना फ़ोन चालू किया तो उसमें पायल की आवाज़ आ रही चलने की, और जैसी आवाज़ आई उन्होंने उनका गेट नॉक किया। और इसके बाद वो पायल की आवाज़ को लेकर, अब आप समझें, आप रात को सो रहे हैं या बैठे हुए हैं, पढ़ रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, आपके गेट के बाहर पायल के चलने अगर गेट नॉक करे तो क्या आप गेट खोलोगे? नहीं ना। तो उन दोनों ने भी गेट नहीं खोला, ये आराम से गेट नॉक करके आके अपने रूम में सो गए। और सुबह उठ के वापस से इन्होंने उनसे यही कहा कि यार कल रात को ना किसी के पायल पहन के चलने की आवाज़ आ रही थी। तो बोलती हाँ यार हम दोनों को भी आ रही थी और उन्होंने हमारा गेट नॉक किया। तो इस तरह से ऑलमोस्ट हर दिन वो उन दोनों को परेशान करते थे। लेकिन चोरी कब तक छुपेगी? एक दिन ये सब बैठे हुए थे और ऐसे ही स्वीटी जो थी वो सोनाक्षी का फ़ोन चेक कर रही थी। उसने देखा कि उसके फ़ोन, अच्छा ये क्या करते थे ना, एक जना नॉक करता था और दूसरा वीडियो बनाता था, तो वीडियोस उसके अंदर पड़े हुए थे। तो स्वीटी ने वो वीडियोस देख लिए और उसके बाद उसने बोला अच्छा तो तुम लोग थे जो हम लोग को डराया करते थे। और उस दिन के बाद से इनकी ये वाली जो शरारत थी <laughs> वो खत्म हो चुकी थी। तो अब जैसा मैंने आपको बताया कि सोनाक्षी जब से आई थी तब से वो अपने रूम में नहीं सोई थी। वो दिन में जाती थी, अपनी बुक्स वगैरह लेती थी और वापस कोचिंग वगैरह जाने के बाद पिया के रूम में ही साथ में रहा करती थी। अब पिया भी सेटल हो चुकी थी तो उस दिन सोनाक्षी ने कहा कि यार देख अब I think तू आराम से अपने रूम में रह सकती है, अब मैं अपने रूम में शिफ्ट हो रही हूँ। तो उसने बोला हाँ कोई दिक्कत नहीं है, पर हम पढ़ेंगे तो साथ में ही। तो बोलते हैं हाँ पढ़ हम साथ में लेंगे, लेकिन अब मैं सोने जा अपने रूम में ही जाया करूँगी। तो बोला ठीक है। तो उस दिन पढ़ाई वढ़ाई खत्म करके कोचिंग से आने के बाद ये लोग रात को करीबन एक बजे के आसपास सोनाक्षी जो है अपने रूम में आई। तो आज पहली बार ही वो अपने रूम में सोने आई थी और अपना सामान वामान रख के, बुक्स वगैरह रख के वो अपने बेड पे सोई। और जैसे ही बेड पे वो लेटी, उसे बेड में से इतनी गंदी और तेज बदबू आई, जैसे कोई मरे हुए जानवर की बदबू होती है ना, बहुत गंदी बदबू आ रही थी उसको। वो लेटते ही वापस उठ गई। उसने देखा तो रूम में और कहीं बदबू नहीं थी, उस बेड के ऊपर बहुत ही गंदी बदबू आ रही थी। वो फटाफट से वापस पिया के पास गई और उसको बुला के लेकर आई। बोली यार देख मेरे बेड में ना बहुत गंदी बदबू आ रही है और मैं ऐसी बदबू में इस पर कैसे सोऊंगी। तो पिया ने भी चेक किया तो वाकई में उसके बेड पर बदबू आ रही थी। तो फिर से उस रात वो वापस से पिया के रूम पे हुई। तो पिया ने उससे बोला कि यार एक काम करना, तू कल वार्डन को बोल के तेरा बेड चेंज करवा लेना, तो स्मेल वगैरह का इशू हो जाएगा, फिर वापस आ जाना। बोलती हाँ यार यही करना पड़ेगा। तो अगले दिन सुबह होते ही वो वार्डन के पास गई। वार्डन से उसने बोला कि मेरे बेड पे इस तरह से बदबू आ रही है। तो आई वार्डन की बदबू कैसे आ सकती है? उसने आया, चेक करवाया, उसने अच्छे चारों कोने सूंघे बेड के, बोली कहाँ आ रही बदबू? इधर सोनाक्षी ने भी चेक किया तो वाकई में उसके बेड पे कोई बदबू नहीं थी। वो समझ में नहीं आया कि रात को बदबू थी। पिया ने भी बोला कि हाँ रात को बदबू आ रही थी। बोलते तुम लोग पागल हो गई हो, ठीक है चुपचाप रहो, कोई बेड वेड चेंज नहीं होगा, सब ठीक है।
ठीक है, उसको लगा पता नहीं हो सकता है कहीं और से स्मेल आ रही हो। फिर से कोचिंग गई, रात को वापस सोने आई, जैसे बेड पे लेटी वापस उसको बदबू आए। अब रात को एक बजे दो बजे वार्डन को भी कैसे बताए, तो उसे लगा ठीक है फिर से पिया के रूम में सोते। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए। दिन में सुबह उस बेड में से कोई बदबू नहीं आती थी, लेकिन जब रात को वो सोने जाती तब उस बेड में से उसको बदबू आती थी। अल्टीमेटली थक हार कर पिया और सोनाक्षी ने डिस्कस किया कि अरे काम करते तो अपना रूम चेंज कर दे। अब दिक्कत ये थी कि रूम हॉस्टल में और कोई खाली नहीं था। जस्ट सोनाक्षी के पास में एक रूम था जो कि मेंटेन नहीं था, वो बिल्कुल मेंटेन रूम नहीं था, बंद भी था। और उन्होंने देखा तो थोड़ा अजीब सा ही वो रूम था। तो पिया ने बोला यार तो ये वाला रूम क्यों ले लेती है पास वाला? तो बोलती है यार ये ये रूम कुछ अजीब सा है, बिल्कुल खंडर सा लगता है, मेंटेन भी नहीं, कभी खुलता भी नहीं है। तो बोलती तो पागल है क्या, डर रही है, हम दूसरों को डराते हैं तो खुद डर रही है। बोलती नहीं नहीं मैं डर नहीं रही हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों रूम अजीब सा लग रहा है। तो बोलती कुछ अजीब सा नहीं है, कम से कम इस तरह से उसमें बदबू तो नहीं आएगी। उसको भी लगा, उसने सोचा थोड़ी देर, फिर बोलती हाँ यार ठीक है, यहाँ तो वरना मैं कभी सो ही नहीं पाऊंगी, तेरे रूम पे मेरा डेरा डाला रहेगा। तो नेक्स्ट डे वो गई वार्डन के पास, उससे बोला कि आप मेरा रूम चेंज कर दो। तो उसने मना कर दिया कि नहीं रूम वूम चेंज नहीं होगा। तो बोलती पड़ोस वाला रूम खाली हो दे दो। बोला वो पड़ोस वाला रूम साफ सुथरा नहीं है और मतलब मेंटेन भी नहीं है, तुम इसी रूम में रहो, दिक्कत नहीं है, तुम्हारे बेड में कोई बदबू नहीं। बोलती नहीं नहीं मुझे इस रूम में नहीं रहना, आप तो मुझे पास वाले। तो बहुत जिद करके उसने वार्डन को मनाया और उसने उसको रूम अलॉट कर दिया। अब रूम जो उसको अलॉट हुआ, उसकी साफ सफाई करवा दी वार्डन ने। उसके बाद वो अपना सामान लेकर उस रूम में गई। तो जब पहली बार वो उस रूम में गई तो उस रूम में एंटर करते ही सोनाक्षी को फील हुआ बहुत बढ़िया वाला टेम्परेचर डिफरेंस। मैं आपको बता दूं कि मई जून में Kota is like a furnace, यहाँ का टेम्परेचर 44, 45 एंड कभी-कभी 46, 47 तक भी पहुंच जाता है। बहुत गर्मी होती है, ठीक है। सभी हॉस्टल रूम्स में एसी लगे हुए होते हैं, लेकिन ये जो रूम था, इस रूम में ना कोई पंखा चल रहा था ना एसी। जैसे उसने अंदर कदम रखा, उसको एक ठंडी, बिल्कुल ठंडा एहसास हुआ। ऐसा लगा था किसी ने रूम में एसी चला के छोड़ दिया हो। उसको बहुत अच्छा लगा, इतना ठंडा रूम, वाह, यहाँ तो ना एसी की जरूरत है ना पंखे की जरूरत है। वो वापस से बाहर निकली, देखा तो बाहर गर्मी थी और अंदर सर्दी थी। उसने लाइट ऑन की, रूम बिल्कुल साफ सुथरा था। उसने अपनी बुक्स वगैरह उठाई, अरेंज की, बेड पे जाया, बेड वगैरह था, वो सब कुछ लगा हुआ था आराम से। बेड पे जाकर वो बैठी, तो बेड जब वो बैठी तो बेड पे बहुत अच्छा ठंडक सा उसको एहसास हुआ। ऐसा लग रहा था कि मतलब बेसिकली होता है ना वो जेल वाले बेड होते हैं जिनको ठंडा कर तो ठंडे रहते हैं, तो बहुत अच्छा कूलिंग सेंसेशन था उस रूम के अंदर। उसको देख के उसको थोड़ा अजीब सा तो लगा, पर उसने इतना ध्यान नहीं दिया। उसे लगा कि हो सकता है कि रूम का स्ट्रक्चर ही ऐसा हो कि ठंडा रहता हो, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं था। मैं आपको बता देता हूँ, ये जो हॉस्टल था ये चार फ्लोर का हॉस्टल था। फोर्थ फ्लोर पर ही इसका रूम था। इनके हॉस्टल के साइड में सड़क जा रही थी जिससे सीधी धूप इस रूम पर पड़ा करती थी। मतलब आर्किटेक्चर वाइज ऐसा कुछ नहीं था कि वो रूम अपने आप ठंडा रह सकता हो। तो अपना सामान वामान जमाने के बाद सोनाक्षी जाती है वापस, उसको कोचिंग का टाइम होता है, खाना वाना खा के वो कोचिंग जाती है। कोचिंग से आने के बाद शाम को वो पिया के साथ वही जैसे उनका था ग्रुप स्टडी करती थी। फिर रात को करीबन एक बजे वो अपने रूम में वापस सोने आती है। तो जैसे वो रूम में आती है बिल्कुल वापस जैसे वही मतलब ये मान लो राजस्थान से वो सीधा जम्मू कश्मीर या फिर शिमला पहुंच गई है, जहाँ बिल्कुल ठंडक का एहसास हो रहा। बढ़िया वो आती है, बेड पर लेटती है और बेड पर लेटते तो जैसे मान लो जन्नत आ गई हो, बिल्कुल ठंडा बेड। 45 डिग्री की गर्मी में अगर आपको 20 डिग्री सेल्सियस के ठंडे बेड पर सोने को मिल जाए तो आप सोच सकते हैं आपकी बॉडी को कितना आराम मिलेगा। तो आके लेटी और लेटते उसे बड़ा बिल्कुल ठंडे का एहसास हुआ। जनरली उसको कुछ हेल्थ इशू था सोनाक्षी को, उसको बेड पर लेटते ही नींद नहीं आती थी, करीबन आधा एक घंटा उसको मिनिमम लगता था। लेकिन आज बेड पर लेटने के पाँच मिनट में ही उसे इतनी गहरी नींद आई कि वो सीधी सिर्फ सुबह ही उठी। सुबह उठ के उसने सोचा कि आज मैं इतनी जल्दी सो कैसे गई और इतनी लंबी गहरी नींद। तो उसे लगा हो सकता है कल की शिफ्टिंग वगैरह में वो थक गई हो, इसलिए उसके साथ ऐसा हो। उसने चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं दिया। अब उसका यही डेली शेड्यूल था, वो सुबह उठा करती थी, अपना पढ़ाई करती, फिर पिया के साथ जाके फिर ये मेस में खाना खाते, कोचिंग जाते, वापस आते, रात तक पढ़ते, लेट तक, और एक दो बजे के आसपास अपने रूम में सोने आ जाती थी। अब हर दिन धीरे धीरे चीज़ें उसके साथ कुछ अलग होने लगी। रूम का टेम्परेचर वगैरह सब ठीक वही रहता था, ठंडा रहता था। लेकिन अब जब वो सोती थी तो उसको अजीब अजीब से सपने आते थे। ऐसे सपने उसको पहले कभी नहीं आया जब से वो आई है। लेकिन अब उसके सपनों में कई बार ऐसा उसके पिताजी से ना, नाइफ लेके खड़े हुए हैं, उसकी मम्मी उसे देखा जिनके चेहरे के ऊपर खून होता था, मतलब तो ना डरावने सपने, तो उसको बहुत डरावने डरावने सपने आया करते थे। बट वो सोचते थे कि हो सकता है ऐसे ही दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है, इसकी वजह से आते रहते हैं। लेकिन एक दिन की बात है, मतलब एक रात की बात है, वो पढ़कर करीबन डेढ़ बजे के आसपास अपने रूम में आई और रूम में आकर वो अपने बेड पर लेट गई और बस उसकी आंख लगी थी शायद कि तभी उसकी वापस से आंख खुलती है किसी की फुसफुसाने की आवाज़ से। वो घूमकर देखती है तो उसके बेड के साइड में जो विंडो था उस विंडो से किसी के कुछ फुसफुसाने की आवाज़ आ रही थी। वो उठती है, जाकर विंडो खोलती है तो आवाज़ आना बंद हो जाती है और आसपास उसे कोई दिखाई नहीं देता है। वापस बंद करती है, अपने बेड पे आके लेट जाती है और सोचती है कि ये आवाज़ कैसे आ रही है। उसके बाद दोबारा उसको वो आवाज़ नहीं आई तो उसे लगा कि हो सकता है मन का वहम हो, आजकल सपने भी ऐसे आते रहते हैं, पता नहीं क्या चल रहा है, और इस चीज़ को इग्नोर करके वो सो गई। नेक्स्ट डे वो उठी, उसने सोचा रात के बारे में, फिर वो पिया के पास गई और उससे बोला कि यार रात को ना ऐसा ऐसा हुआ। उसने बोला तुम दूसरे के साथ मजाक करते हो, किसी ने तुम्हारे साथ मजाक कर लिया होगा, इतना सीरियस क्यों हो रही हो? तो बोलते नहीं यार बड़े अजीब से सपने भी आ रहे हैं आजकल। तो बोलते कुछ नहीं है, ठीक है, अभी थोड़ा क्या है वर्कलोड बढ़ गया पढ़ाई का, तो स्ट्रेस हो रहा है तेरे को, थोड़ा रिलैक्स है। उसको भी लगा सही कह रही है। फिर वो क्लास व्लास गई और शाम को वो आई तो इस बार क्या उसका थोड़ा बैकलॉग इकट्ठा हो गया था, तो उसने ठान लिया था कि आज मैं अपना बैकलॉग कवर करूंगी। तो वो <clears throat> पिया के रूम से करीबन साढ़े ग्यारह बारह के आसपास अपने रूम में आ गई थी और पता नहीं कब पढ़ते पढ़ते उसको रात के करीबन दो पैंतालीस हो गए थे। तो उसने टाइम देखा, दो पैंतालीस हो गए, उठी। उसके बाद मतलब सामान वामान समेट कर फ्रेश व्रेश होकर वो ऑलमोस्ट तीन बजे के आसपास अपने बेड पर पहुंची। उसको एग्जैक्ट टाइम याद था कि तीन जस्ट बजने ही वाले थे। वो लेटी और क्योंकि थक गई थी तो लेटते उसको नींद आ गई। लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी आंख खुलती है, फिर से उसी फुसफुसाने की आवाज़।
और जैसे उसकी आंख खुलती वो चौंक जाती, क्योंकि फुसफुसाने की आवाज़ इस बार खिड़की से नहीं, उसके जस्ट पास में से आ रही थी। उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे जस्ट उसके पीछे लेट कर कुछ के कान में कुछ बोलने की कोशिश कर रहा हो। फटाफट से घूमी देखा, आसपास कोई भी नहीं था, ना ही उसे ऐसी कोई प्रेजेंस फील हुई। ऐसे जैसे वो घूमी घूमते आवाज़ भी एकदम से बंद हो गई, हड़बड़ा के उठ गई, वो बुरी तरह घबरा गई थी। उसने पूरा रूम चेक किया, विंडो खोली, गेट खोला, आसपास गैलरी में चेक किया। हिम्मत वाली थी, कोई और होता तो शायद गेट खोलने की हिम्मत नहीं करता, लेकिन उसे लग रहा था कि कोई ना कोई उससे मजाक कर रहा है। बट ये कैसे पॉसिबल है? उसने सोचा कि रूम बंद है, खिड़की भी बंद है, आवाज़ मेरे कान के बिल्कुल पास में रही थी। वो घबरा तो गई थी। खैर जैसे तैसे उसने रात निकाली और सुबह होते ही उसने अपनी मम्मी को फ़ोन किया और बताया कि मम्मा ऐसा ऐसा मेरे साथ हो रहा है, तीन चार दिन से अजीब अजीब से सपने आ रहे हैं और मुझे अपने रूम में किसी के फुसफुसाने की आवाज़ आती है। उसको मम्मी बोलती तुम पागल हो, तुम गर्ल्स हॉस्टल में रह रही हो तो कोई तुमसे मजाक कर रहा होगा। तो बोलती कि मामा मजाक कैसे करेगा, रूम बंद था, मेरे कान के जस्ट पीछे से आवाज़ आई। बोली ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, तुम घर से बाहर गई हो, अकेले रहे हो, तो दिमाग क्रिएट करता है चीज़ों को, इन चीज़ों को इग्नोर करना सीखो। और एक काम करो, तुम एक हनुमान चालीसा ले आओ और रोज़ रात को हनुमान चालीसा पढ़ के अपने तकिए के नीचे लगा के सोया करो। उसको मम्मी ने समझाया, उसको भी ठीक लगा। तो उस दिन शाम को ही उसने वो हनुमान चालीसा खरीद ली, रात को पढ़ के हनुमान चालीसा वो सोई अपने बेड तकिए के नीचे रख के। तो उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ उसको। सुबह उठ के वो फ्रेश व्रेश होकर जब बाहर निकली अपने बेड में रूम में वापस आई तो उसने देखा कि जो हनुमान चालीसा उसके तकिए के नीचे रखी हुई थी वो नीचे गिरी हुई है फ्लोर के ऊपर। उसने देखा कि नीचे कैसे आ गई, ये तो मैंने तकिए के नीचे रखी थी, ये नीचे कैसे गिर गई? तो हो सकता है मुझसे ही गलती से गिर गई हो। तो उसने इस चीज़ को भी इग्नोर किया। उसके बाद वो तैयार वैयार होकर वापस से पिया के पास गई और उसने ये सारी चीज़ें पिया को भी बताई। तो पिया को उसने बातें बताई तो पिया ने बोला अरे तुम इसको इतना सीरियस क्यों ले रही हो, तुमने भी तो स्वीटी और संजना को पायल की आवाज़ से डराया था, हो सकता है वो तुमको डरा रही हो, कोई और तुमको डरा रहा हो। तो लगा हाँ हो सकता है। अब फिर से वो अपना <clears throat> room में आई तो पूजा पाठ करती थी, तो मन, उसने अपना रूम में धूप जलाई। अब यहाँ पर एक इंसिडेंट हो रहा था कि जैसे वो धूप जलाती वो धूप अपने आप बंद हो जाती। जैसे मैंने आपको बताया इस रूम का टेम्परेचर पहले ही बहुत, ये रूम पहले ठंडा रहा करता था, ना इसमें कोई एसी चल रहा था, ना पंखा, ना कोई खिड़की खुली जिससे हवा आ रही हो, ठीक है। इसमें एक ही खिड़की थी जो भी बालकनी की तरफ खुलती थी, जो कॉमन बालकनी होती है उस पर, जो हॉस्टल की थी, मतलब जो दो तीन रूम एक साथ होते हैं ना, उनकी कॉमन बालकनी होती है वैसे। और वो धूप जलाती और धूप बुझ जाती। उसको समझ नहीं सब क्या हो रहा है। उसने इस पर भी ध्यान नहीं दिया, वो उसको रख के और फिर अपना क्लास वगैरह चली गई। अब ये बात क्लास जब चल रही थी तो उसने पिया को बताया, उसने पिया से बोला कि यार आज सुबह ना मैं जब धूप जला रही थी अपने रूम के अंदर तो वो धूप जो है ना वो बार बार बुझ रही थी, मैं जितनी बार जलाती हूँ धूप बुझ जाती, मुझे लगता है कुछ ना कुछ उस रूम में चक्कर है। पिया उसकी बात सुन के बोलती है तुम पागल हो, तुम साइंस के स्टूडेंट होकर ये कैसी बकवास बातें कर रही हो। भाई देखो तुमने भी तो संजना और स्वीटी के साथ मजाक किया था, तो ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे साथ भी कोई मजाक कर रहा हो और तुम फालतू ही चीज़ों को इमेजिन कर रही हो।
तो उसने बोला कि यार लेकिन तू भी मेरे रूम में कई बार गई, तूने देखा है ना वहाँ का टेम्परेचर डिफरेंस? तो बोलती हाँ, कई बार घर में ऐसा होता है कुछ रूम ठंडे होते हैं, तो उसमें कोई बड़ी बात थोड़ी ना है। तो कई बार पिया भी उसके रूम में गई थी और वो जाती बोलती वाह यार तेरा रूम बड़ा ठंडा हो रखा है, लगता है ऐसा कि यहीं पे आके रह लो। बट कभी वो उसके साथ बहुत ज़्यादा उस रूम के अंदर नहीं रही थी। तो सोनाक्षी ने उससे कहा कि यार एक काम करते हैं, तुझे लगता है ना कुछ भी नहीं है? तो बोलती है हाँ कुछ भी नहीं है। तो तू एक काम कर, आज तू मेरे रूम में सो और मैं तेरे रूम में सो जाऊँगी। तो फिर उसके बाद वो सकपका गई, बोली कि क्या मैं तेरे रूम में क्यों सोऊँगी? तो बोलती कि यार मैं देखना चाहती हूँ कि सिर्फ मुझे ये फील हो रहा है, तुझे भी फील होगा, और तू तो कह ही रही कि ऐसा कुछ होता ही नहीं है। तो बोलती हाँ कुछ नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं तेरे रूम में सो जाऊंगी। तो सोनाक्षी को गलत प्रूव करने के लिए पिया तैयार हो गई उसके रूम में सोने के लिए। तो आज की रात यही हुआ, सोनाक्षी सोई पिया के रूम में और पिया आई सोनाक्षी के रूम में। वही रात करीबन ग्यारह बज चुके थे। तो ग्यारह बजे के आसपास पिया उस रूम में आती है और रूम में एंटर होते ही उसे फील होता है टेम्परेचर डिफरेंस। आज पहले बार उसको वाकई में वो टेम्परेचर डिफरेंस फील हुआ था। बाहर गर्मी थी और अंदर ऐसा जैसे किसी ने बढ़िया पंद्रह सोलह डिग्री सेल्सियस, पंद्रह सोलह के सोलह से सत्रह डिग्री सेल्सियस के आसपास एसी चला रखा होना, बढ़िया ठंडा हो रखा था। वो आई, उसने रूम को अच्छे से देखा, उसे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ। वो जाकर बेड पर बैठी तो वही बिल्कुल ठंडक का एहसास उसे भी बेड पर हुआ। उसे लगा यार कितना ठंडा बेड है, इस पर सोने में तो मज़ा आएगा। तो वो थोड़ा अपना काम वाम करके और बेड पे सो गई। अब जैसे ही वो सोई उसको गहरी नींद लग गई, बेड बहुत ठंडा था। और फिर अचानक से उसकी आंख खुलती एक आवाज़ से, उसे लग रहा था कि कोई उसके पास में फुसफुसा रहा है। सेम वैसी आवाज़ जो सोनाक्षी को सुनाई थी। उसे साफ साफ फील हो रहा था कि कोई उसके पीछे लेटा हुआ है और उसके कान में कुछ फुसफुसा रहा है। वो भी पीछे घूमी, देखा कोई नहीं था और घबरा के उठ गई और उठ के सीधा वो गेट खोल के भागी अपने रूम में सोनाक्षी के पास। जाके अपना गेट नॉक किया, सोनाक्षी को उठाया और बोली यार तू बिल्कुल सही कह रही थी, तेरे रूम में किसी के फुसफुसाने की आवाज़ आती है। तो बोली देखा मैंने तो उससे कहा था, अब तुझे पता चला ना। तो बोलती हाँ हाँ यार तू बिल्कुल सही बोल रही है। उसके बाद उस रूम में नहीं गए, दोनों फ्रेंड पिया के रूम में ही सो गई। वो सुबह उठी, अपने रूम में आई। सुबह कुछ भी उसको डर या ऐसी कोई चीज़ नहीं लगती, ना ही कोई आवाज़ आती थी। उसने रोज़ाना की तरह फ्रेश व्रेश होकर अपनी हनुमान चालीसा पढ़ी, पढ़ के उसे अपने टेबल पे रखकर वो चली गई। और जब वो वापस कोचिंग से आई तो उसने देखा कि जो हनुमान चालीसा वो टेबल पे रख के गई थी, उस हनुमान चालीसा से आप किसी पेज को पकड़कर ऐसे क्रश कर देते हो, है ना, ऐसे ही क्रश्ड फॉर्म में हनुमान चालीसा नीचे पड़ी हुई है। उसे अच्छे से याद है अपने रूम को लॉक करके गई थी और रूम के अंदर कोई नहीं आ सकता था। फिर ये हनुमान चालीसा किसने क्रश करके भेजी? ये सब सारी डॉट्स कनेक्ट करने के बाद सोनाक्षी को ये तो समझ में आ गया था कि इस रूम में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी तो यहाँ पर है।
अब उसको ये फिगर आउट करना होगा कि वाकई में सब कुछ सच है या फिर कोई उसके साथ शैतानी कर रहा है। उस दिन रात को वही अपना हनुमान चालीसा पढ़ा उसने, हाथ पैर धोकर बेड के नीचे वापस से उसको ठीक किया उसने, हनुमान चालीसा जो भी थी उसकी, और हनुमान चालीसा वो पढ़ने बैठी। अब वो हनुमान चालीसा जब पढ़ रही थी तो पढ़ते पढ़ते उसके शब्द जो थे ना वो जंबल होते। तो जैसे वो हनुमान चालीसा की लाइन बोलती तो लाइन के जो वर्ड्स इधर उधर भाग रहे थे, मतलब जो बोलना था वो नहीं बोल के वो कुछ और बोल रही थी। ऐसा लग रहा था कि कोई ज़बरदस्ती उसके मुंह से वर्ड्स को जंबल करवा रहा है। जब उससे हनुमान चालीसा नहीं पढ़ी गई तो उसने अपने फ़ोन के अंदर हनुमान चालीसा चलाई, तब जाके सब कुछ शांत हुआ। उसके बाद वो अपने बेड पर सोने गई और सोने के लिए उसने क्या किया, अपना तकिया एक कान पे रखा और अपना दूसरा कान गद्दे के नीचे, गद्दे पे दबा दिया ताकि उसको बाहर से कोई आवाज़ नहीं आए। वो लेटी हुई थी, उसको नींद नहीं आ रही थी और फिर उसको उस गद्दे में से आवाज़ आ रही थी, वही फुसफुसाहट की आवाज़, जैसे कोई गद्दे में से कुछ बोलना चाह रहा हो। गद्दे से अपना कान हटाती, आवाज़ गायब, फिर लगाती, फिर से आवाज़ आती। लेकिन वो घबरा नहीं रही थी इस पर, उसको बहुत विश्वास था अपने ऊपर भी और हनुमान जी चालीसा के ऊपर भी। तो बस वो सोचे जा रही थी कि क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, ऐसी क्या चीज़ है, क्या नहीं है, कहाँ फंस गई हूँ मैं आके, बहुत परेशान सी हो रही हूँ। फिर उसका ख्याल आया उसको पिया का कि यार मैंने पिया को भी यहाँ पे सुला दिया, कहीं उसके साथ कोई गड़बड़ ना हो जाए। मेरे पास तो फिर भी हनुमान चालीसा है, वो तो भगवान में भी नहीं मानती इतना, और उसने कुछ प्रिकॉशन भी नहीं लिए, कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो। एक्चुअली यही सोनाक्षी की सबसे बड़ी गलती थी, उसने पिया को उस रूम में सुलाकर बहुत बड़ी गलती कर दी थी। वो सुबह उठी, पिया के पास गई और उसने उससे पूछा तो ठीक है? तो उसने बोला हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन एक्चुअली पिया ठीक नहीं थी। जिस दिन से पिया सोनाक्षी के रूम में सोई थी उस दिन से उसके साथ कुछ कुछ चीज़ें होना शुरू हो गई थी, लेकिन वो बातें उसने सोनाक्षी से शेयर नहीं की थी। तो एक दिन की बात है, सोनाक्षी क्लास जाके वापस आई। उस दिन पीयू क्लास, पिया क्लास नहीं गई थी। तो उसने देखा कि जनरली जो पिया का रूम था वो उसकी लाइट रात को बारह बजे तक जलती रहती थी, लेकिन आज रात को आठ बजे ही उसके रूम की लाइट्स ऑफ थी। उसको लगा वो ठीक तो है ना, तो वो गई, उसका गेट नॉक किया, गेट नॉक किया, उसने गेट खोला और सामने उसकी पिया खड़ी थी, लेकिन ऐसा लगा था कि वो पिया है ही नहीं, कोई और ही इंसान है। उसने उसकी आंखों में देखा और पूछा तुम ठीक हो ना? तो उसने अपनी गर्दन ऐसे की और उसका खड़ाक से गेट बंद कर दिया। उसने गेट इतना ज़ोर से बंद किया और बंद करते उसने ये भी ध्यान नहीं दिया कि सामने सोनाक्षी खड़ी है। जो गेट था वो सीधा उसकी नाक पे आके लगा और उसकी नाक से खून बहने लगा। उसे समझ में नहीं आया कि इसको क्या हो गया है। वो अपना सा मुंह लेकर अपने रूम में आ गई और सोचने लगी कि पिया की हालत कैसी हो गई है। उसने एक और चीज़ वहाँ पे नोटिस की कि जब पिया ने गेट खोला था तो उसका जो कमरा था बिल्कुल अंधेर घुप हो रखा था, मतलब जितनी रात हो गई उससे भी कहीं ज़्यादा उसके रूम में अंधेरा था। मतलब सिर्फ पिया दिख रही थी, उसके अलावा उसके रूम में और कुछ नहीं दिख रहा था। और उसके रूम का टेम्परेचर बिल्कुल डाउन था, बिल्कुल पंखा बंद, एसी बंद, लेकिन कमरा बहुत ठंडा हो रहा था, बिल्कुल वैसा ही जैसा सोनाक्षी के रूम में हुआ करता था।
उसको लगा कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्योंकि जब से पिया यहाँ से सो के गई थी, सोनाक्षी का जो रूम था वो अब नॉर्मल टेम्परेचर पे आना शुरू हो गया था। तो उसने फटाफट से पिया की मम्मी को कॉल किया और उनसे पूछा कि आंटी पिया की तबीयत तो ठीक है ना? तो बोलती बेटा हम क्या बताएं, वो हमको फ़ोन ही नहीं करती है, पता नहीं कितने दिनों के फ़ोन किए, और एक दिन हमने उसको फ़ोन किया तो उसने हाँ नहीं बोल के फ़ोन रख दिया, उसने फ़ोन कट नहीं किया था। हमने फ़ोन चालू करके सुना तो हमें किसी के फुसफुसाने की आवाज़ आ रही थी, कुछ ऐसा लग रहा था कि कोई फ़ोन में अपना मुंह लाकर कुछ फुसफुसा रहा हो, क्या बोल रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन उसके बाद हमने फ़ोन कट कर दिया कि पता नहीं क्या चक्कर है, और उसके बाद हमको इतनी बार उसको हमने फ़ोन किया वो फ़ोन ही नहीं उठाती है, और जब भी फ़ोन उठाती है तो बस हाँ या ना में जवाब दे के फ़ोन रख देती है। तुम बताओ बेटा वो ठीक तो है? बोलते हाँ आंटी आप चिंता मत करो, ऐसे तो वो ठीक ही है, मैं तो बस पूछ रही थी आपसे। अब सोनाक्षी को और कोई नज़र नहीं आया तो वो पहुंची स्वीटी और संजना के पास और उसने उनको ये सारी बात बताई। तो वो दोनों इसको मजाक में लगी, बोलते तुम पहले हमको डरा रही थी, अब तुम पीयू का नाम लेके वापस हमको डराने आ गई हो। तो बोलती नहीं यार मैं तुमसे मजाक नहीं कर रही हूँ, ऐसे चलो एक प्लान करते हैं, मैं पिया को लेकर मेस में जाऊंगी खाना खाने, तुम पीछे से उसके रूम में जाना और देखना कि उसके रूम में क्या है। तो बोला ठीक है करते हैं। तो ऐसा ही हुआ, सोनाक्षी पिया को लेकर मेस में गई नीचे, चलो खाना खाने चलते हैं। और जैसे वो लोग नीचे गए, बैठे अपनी टेबल खाना खा रहे थे, उधर से पीछे स्वीटी और संजना पिया के रूम का गेट खोल के अंदर जाते हैं। जैसे वो अंदर जाते हैं, इधर वो अंदर जाते देखते हैं कि रूम बहुत ठंडा हो रखा है, बिल्कुल अलग ही टेम्परेचर यहाँ का था और बिल्कुल डार्क हो रखा था रूम। और जैसे वो गेट खोल के अंदर घुसे, इधर नीचे मेस में जो आप सोच रहे हो फोर्थ फ्लोर पे रूम था और वो नीचे ग्राउंड फ्लोर पे मेस पे बैठी हुई थी, और गेट खोलते हुए गर्दन उठाती है और बोलती है सोनाक्षी को देख के, किसने किया? तो बोलती क्या किया, किसने क्या किया? और इतना बोल के वापस से वही मरमरिंग के सन, वो फुसफुसाने के जो वो फुसफुसाने लगी अपने उसके सामने। तो उसको देखकर सोनाक्षी घबरा गई। उसने बोला क्या हुआ, क्या हो गया? बोले ऊपर चलो। तो बोलती खाना तो खा लो। इतना बोल के वो उठ गई और जाकर उसने लिफ्ट का भी इंतजार नहीं किया, सीधा वो सीढ़ियाँ चढ़ना शुरू हो गई। उसने फटाफट से स्वीटी और संजना को कॉल किया और बोला कि भागो भागो वहाँ से, और वो दोनों वहाँ से गेट लॉक करके भाग गए और सीधी वहाँ पर पीयू पहुंची। उसने अपना गेट खोला और अंदर जाके गेट को बंद कर लिया। ये काफ़ी था ये प्रूव करने के लिए सोनाक्षी को कि इसके साथ कुछ ना कुछ तो चल रहा है। वो स्वीटी के पास गई और उससे पूछा कि क्या देखा तुमने रूम? तो बोलती कि तू जो कह रही थी बिल्कुल सही है, हम उसके रूम में घुसे, उसने रूम में लाइट आने के सारे पाथ बंद किए हुए, सारे विंडोज़ को उसने कवर किया हुआ है, रूम की दीवारों पर उर्दू में पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ है, और उस रूम के अंदर बिल्कुल अजीब सी कुछ मरा हुआ होता है ना, ऐसी बदबू आ रही है। तो सोनाक्षी ने बिना देर किए पिया की मम्मी को फ़ोन किया और उनको बोला कि आंटी आप जितना जल्दी हो सकते हैं यहाँ पे आ जाए, ऐसी ऐसी बात है। तो उसकी जो मम्मी थी वो उनके जो कुल पंडित थे उनको साथ लेकर वहाँ से निकली। अभी भी उनको आने में करीबन दो दिन तो लगते ही, क्योंकि बिहार से वो उनको लेकर आए, गाड़ी, ट्रेन, ट्रेन टिकट सब कुछ। तो दो तीन दिन तक उसने पिया को कुछ नहीं कहा, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन वो ऑब्जर्व कर रही थी। वो हर टाइम पर पिया के ऊपर वॉच रखा करती थी, नज़र रखा करती थी। वो देख रही थी कि वो पिया जिसने कभी नॉनवेज को हाथ नहीं लगाया, उसके रूम पे चिकन के ऑर्डर आ रहे थे।
उसको समझ में आ गया था कि कुछ ना कुछ यहाँ पर लोचा चल रहा है। जैसे आंटी और इसकी जो मम्मी आई पिया की, तो ये लोग उनको हॉस्टल में नहीं आए थे, पहले बाहर मिले। बाहर मिलकर उन्होंने दोनों को सब कुछ बताया। आने के बाद पंडित जी वहाँ हॉस्टल में आए, उन्होंने पूरा फ्लोर खाली करवाया। ये जितने भी लड़कियाँ रहती थी वो सब वार्डन के पास जाके, उनके पास नीचे स्पेयर रूम था उसके अंदर रही, और फिर उस फ्लोर का शुद्धिकरण हुआ, पूजा वगैरह हुई। किसी को अलाउड नहीं था। पंडित जी ने पता नहीं क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन उस दिन के बाद पिया थोड़ी ठीक लगी थी। तो सब कुछ ठीक हुआ। हर रूम का, जो सोनाक्षी का रूम था उसका भी शुद्धिकरण हुआ, क्योंकि वहीं से चीज़ें स्टार्ट हुई थी। उसके बाद पंडित जी ने बोला कि अब सब कुछ ठीक है, अब तुम लोग वापस से यहाँ पर रह सकते हो। लेकिन पिया की मम्मी ने उसको छोड़ना ठीक नहीं समझा, वो उसको अपने साथ ले गई। लेकिन सोनाक्षी को ये लगा कि पिया अब भी पूरी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है, क्योंकि जिस दिन पिया जा रही थी तो वो सोनाक्षी से मिलने आई और जाते जाते उससे अल्लाह हाफिज़ बोल के गई। उसके ये शब्द सुनकर सोनाक्षी चौंक गई, क्योंकि पिया को उर्दू बोलना नहीं आता था। तो उसे कुछ ना कुछ लोचा लगा, लेकिन वैसे वो ठीक थी, बस अब वो उर्दू के वर्ड यूज़ करती थी। उसके बाद दो चार दिन के बाद ही सोनाक्षी ने भी वहाँ से रूम खाली कर दिया। लेकिन आज भी जब भी वो पिया को कॉल करती है तो फ़ोन उठाते ही वो उससे अस्सलाम वालेकुम बोलती है। That means अभी भी वो जो कोई एंटिटी थी वो अभी भी पिया के साथ है, लेकिन वो अब घर में नॉर्मली ही रहती है, ऐसा सच का कोई बिहेवियर नहीं है। बाद में सोनाक्षी को ये भी पता चला कि ना सिर्फ चिकन का ऑर्डर पिया ने उस हॉस्टल के पास में कोई एक पालतू जानवर था, मे बी बिल्ली, कुत्ता या कुछ और, तोता, चिड़िया, कुछ भी हो सकता है, वो उसको भी मार के खा गई थी। सोनाक्षी अभी भी कोटा में है और अपनी जेई की तैयारी कर रही है। ये उनका ड्रॉप ईयर है और जैसा उनका कहना है कि इस एक्सपीरियंस के बाद एक बार बस उनका जेई क्लियर हो जाए, फिर वो दोबारा यहाँ पर आना नहीं चाहेगी। तो ये था एक एक्सपीरियंस जो हुआ सोनाक्षी के साथ। और सोनाक्षी जो खुद शैतानी किया करती थी, किसी और को उसने एक भूत बन के डराने की कोशिश की, लेकिन उसे नहीं पता था समय का चक्र घूमता है और वो घूमकर उसी के पास आ गया। लेकिन उसका ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था, लेकिन उसकी एक गलती की वजह से, सिर्फ ये प्रूव करने की वजह से पिया के साथ प्रॉब्लम्स हुई और शायद वो उन प्रॉब्लम से आज भी सफ़र कर रही है। आपको क्या लगता है इस अनसुलझी कहानी में कौन है जो वो एंटिटी जो पिया के साथ है? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हम लोग मिलते हैं अपनी अगली कहानी में, तब तक के लिए keep loving and keep listening.